जय हिंद दोस्तों, बिहार पुलिस सिपाही की परीक्षा के लिए आज के इस वीडियो में khan sir के इस बुक से प्रैक्टिस सेट नंबर 12 को कवर करेंगे, जिसमें साथियों हम लोग जीके, जीएस और करंट अफेयर्स को मिलाकर टोटल 70 सिलेक्टेड क्वेश्चंस को कवर करेंगे, जो कि साथियों आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा। और साथियों इससे पहले हम लोगों ने टोटल 11 प्रैक्टिस सेट को कवर किया है और इसके लिए एक अलग से प्लेलिस्ट भी बना दिया गया है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप लोग जाकर देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ आज के इस प्रैक्टिस सेट को स्टार्ट करते हैं। तो आप सभी पूरा सेशन को ध्यानपूर्वक देखिए। तो साथियों पहला क्वेश्चन है, भारत में कौन सा दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए आप सभी आंसर बताइए, भारत में कौन सा दिन संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा याद कर लीजिए, ये पूछा हुआ क्वेश्चन है। प्रत्येक वर्ष 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये कब से मनाया जा रहा है तो याद रखिएगा 2015 से, यानी कि 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाने का जो तय हुआ था ये 2015 में, और 2015 से लगातार 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में मनाया जाता है। 14 अप्रैल याद रखिएगा, ये भी पूछा हुआ क्वेश्चन है, अंबेडकर जयंती मनाई जाती है 14 अप्रैल को। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के मौलिक कर्तव्य किस देश के संविधान से लिए गए हैं? बिल्कुल सिलेक्टेड क्वेश्चन है। चलिए आप सभी आंसर बताइए, मौलिक कर्तव्य को किस देश के संविधान से लिया गया है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 2 के लिए जो भी बच्चे आंसर ऑप्शन सी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, सोवियत संघ से लिया गया है मौलिक कर्तव्य को। वर्तमान में टोटल 11 मौलिक कर्तव्य है और मौलिक कर्तव्य को किस भाग में रखा गया है तो भाग चार ए और अनुच्छेद इक्यावन ए में रखा गया है। याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से क्या लिया गया है, समवर्ती सूची को, और यूनाइटेड किंगडम की बात करें तो संसदात्मक प्रणाली को लिया गया है यूके के संविधान से, और संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से मौलिक अधिकार को लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार है? चलिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक भी क्वेश्चन को आपको स्किप नहीं करना है। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, अनुच्छेद 19 का 1 में, जो कि बी ऑप्शन में दिया गया है। इसके तहत राष्ट्रीय ध्वज फहराने का अधिकार मिलता है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस भाग में कार्यपालिका को न्यायपालिका से अलग किया गया है?
तो यहाँ पर इसका आंसर क्या होगा? तो जो भी बच्चे ऑप्शन सी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत में। इसको भाग चार में रखा गया है और अनुच्छेद छत्तीस से लेकर इक्यावन तक में। ध्यान रखिएगा, प्रस्तावना में पूछा जाता है अभी तक कितने बार संशोधन किए गए हैं, तो मात्र एक बार। कौन सा? तो बयालीसवां संशोधन जो कि उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ था। आगे देखिए, संसद के दो क्रमिक सत्रों के बीच अधिकतम कितना अंतराल होता है? तो साथियों संसद के दो क्रमिक सत्रों के बीच अधिकतम याद रखिएगा छः माह का अंतराल होता है। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। और साथियों संसद का वर्ष में कितना सत्र होता है? तो तीन सत्र होता है। कौन कौन सा? पहला है बजट सत्र, दूसरा है मानसून सत्र और तीसरा क्या है? शीतकालीन सत्र। तीनों को ध्यान रखना है। लोकसभा की बैठक के गठन के लिए आवश्यक कोरम सदन के कुल सदस्यों का कितना भाग होता है? बिल्कुल एग्जाम में छपने वाला क्वेश्चन है। चलिए आंसर बताइए। और साथियों आप लोग डेली क्लास को अटेंड कीजिए। क्लास का टाइमिंग है डेली रात आठ बजे से और इसका पीडीएफ आपको टेलीग्राम पर मिल जाएगा। टेलीग्राम का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो लोकसभा की बैठक के गठन के लिए आवश्यक कोरम जो है सदन के कुल सदस्यों का दसवां भाग है, यानी कि एक बटे दस है। निम्न में से किस चुनाव में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित होती है? चलिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस पर स्टार मार्क कर लीजिए। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। बिल्कुल सही आंसर दिए हैं पंचायती राज में। याद रखिएगा किस चुनाव में, तो पंचायती राज चुनाव में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें जो है वो आरक्षित होती है। भारतीय संविधान की कौन सी अनुसूची अनुसूचित भाषाओं के बारे में है? और देखिए पंचायती राज से आपको ध्यान रखना है, भारत में कौन सा ऐसा राज्य है जो पंचायती राज सबसे पहले लागू किया था? तो याद रखिएगा राजस्थान। राजस्थान के नागौर से प्रारंभ होता है पंचायती राज व्यवस्था। और दूसरा राज्य पूछे लागू करने वाला तो आंध्र प्रदेश। पहला राजस्थान और दूसरा आंध्र प्रदेश। तो आप सभी जानते हैं आठवीं अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख मिलता है। तो यहाँ पर सही जवाब है क्या होगा? कौन सी अनुसूची अनुसूचित भाषाओं के बारे में है, अनुसूची पूछा गया तो यहाँ पे सही जवाब है अनुसूची आठ में। ध्यान रखेंगे इसमें बाईस भाषाओं का उल्लेख मिलता है। भारतीय ध्वज के डिजाइन का श्रेय इनमें से किसे दिया जाता है? चलिए क्वेश्चन नंबर नौ के लिए आप सभी आंसर कीजिए। भारतीय ध्वज जो तिरंगा है इसका डिजाइन का जो श्रेय है किसे दिया जाता है?
तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? पिंगली वेंकैया को। पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। और हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज तिरंगा है तो इसमें पूछा जाता है लंबाई और चौड़ाई का अनुपात कितना होता है? तो लंबाई और चौड़ाई तो ये होता है तीन अनुपात दो के रेशियो में, याद रखिएगा। हमारा सौरमंडल किस गैलेक्सी का एक हिस्सा है? चलिए फटाफट से आंसर करते चलिए। हमारा सौरमंडल किस गैलेक्सी का एक हिस्सा है? तो याद रखिएगा आकाश गंगा का। चंद्रमा पर मौजूद वह प्रकाश क्या है जिसकी वजह से यह हमें पृथ्वी से दिखाई देता है? तो आप सभी जानते हैं चंद्रमा के पास कोई भी प्रकाश नहीं है, वो सूर्य के माध्यम से चमकता है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? सूर्य का प्रकाश चांद पर पड़ता है और चांद का प्रकाशित हिस्सा हमें दिखाई देता है। एल नीनो खाली स्थान महासागर में तापमान असामान्यता को दर्शाता है। किस महासागर में? सही जवाब है प्रशांत महासागर में, जो कि सबसे बड़ा महासागर है और इसी में है मेरियाना गर्त, जो कि विश्व की सबसे गहरी खाई है। रेशम उत्पादन की उत्पत्ति कहाँ पर हुई थी? सही जवाब है चीन में। भारत का निम्नतम बिंदु कौन सा है? तो साथियों भारत का निम्नतम बिंदु कौन सा है? तो याद रखिएगा यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? कुटनाड, जो कि केरल में पड़ता है। पूर्वोत्तर भारत की निम्नलिखित में से कौन सी झील मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है? चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह के लिए आप सभी आंसर कीजिए फटाफट से। और साथ ही इस क्लास के साथ साथ आपको DAILY शाम साढ़े सात बजे की क्लास को जरूर देखना है। और देखिए शाम साढ़े सात बजे की जो क्लास है ये आपको मेरे दूसरे चैनल पर मिल जाएगा। उस चैनल का लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या होगा? तो पंद्रह के लिए आंसर हो जाएगा लोकटक झील, जो कि मणिपुर में है। ध्यान दीजिए यहाँ पे पूछा गया है पूर्वोत्तर भारत में। निम्नलिखित में से किस नदी का उद्गम स्थान तिब्बत में है? और ऐसे अगर आपसे पूछा जाए भारत में सबसे अधिक मीठे पानी की झील तो वुलर झील है, जो कि जम्मू कश्मीर में है। लेकिन पूर्वोत्तर भारत में पूछे तो लोकटक झील है। तो यहाँ पे कौन सी नदी का उद्गम स्थान तिब्बत में है? तो सिंपल सा क्वेश्चन है, ब्रह्मपुत्रा नदी। गोदावरी नदी की लंबाई याद रखिएगा, पूछा जाता है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है और ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है। किस भारतीय शहर को भारत की सिलिकॉन वैली के रूप में जाना जाता है?
तो सिलिकॉन वैली के रूप में कर्नाटक की राजधानी बेंगलुरु को जाना जाता है। साइलेंट वैली पूछे तो केरल को कहा जाता है साइलेंट वैली, और फूलों की घाटी पूछे तो उत्तराखंड। भारत की वैदिक काल अवधि कब तक चली थी? और देखिए, जिन्होंने अभी तक सेशन को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है आप सभी सेशन को साथ में लाइक करते चलिए। तो भारत की वैदिक काल अवधि जो है कब तक चली थी? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है 1500 से 500 ईसा पूर्व। पुलकेशिन द्वितीय किस राजवंश का सर्वाधिक प्रख्यात शासक था? तो कल हमने हिस्ट्री क्लास में कवर किया था पुलकेशिन प्रथम और पुलकेशिन द्वितीय। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है चालुक्य। मुरुदेश्वर मंदिर खाली स्थान राज्य में कंदुकगिरी पर स्थित है। तो देखिए, मरुदेश्वर मंदिर जो है किस राज्य में है? तो कर्नाटक में कंदुकगिरी पर स्थित है। पहला ऑप्शन यहाँ पर सही है। टावर ऑफ विक्ट्री विजय स्तंभ खाली स्थान में स्थित है। और देखिए, अगर आपको किसी भी प्रश्न में थोड़ा भी डाउट होता है तो आप लोग तुरंत कमेंट करके पूछिए, आपके कमेंट का रिप्लाई हंड्रेड परसेंट दिया जाएगा। तो ध्यान दीजिए, टावर ऑफ विक्ट्री विजय स्तंभ जो है किस राज्य में है? तो याद रखिएगा ये राजस्थान राज्य में है। एक प्रसिद्ध यात्री इब्न बतूता खाली स्थान का मूल निवासी था। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मोरक्को का मूल निवासी था। अकबर की प्रशासनिक सीट कहाँ पर थी? तो याद रखिएगा अकबर की प्रशासनिक सीट आगरा। निम्नलिखित में से कौन सा स्मारक दिल्ली में स्थित नहीं है? तो यहाँ पर 24 के लिए आंसर क्या हो जाएगा? बुलंद दरवाजा। ये दिल्ली में नहीं है, ये फतेहपुर सीकरी में है। निम्नलिखित शहरों में से किसे प्राचीन समय में डेसिनगनाडु कहा जाता था? तो 25 के लिए आंसर हो जाएगा आपका कोल्लम। आगे देखिए, रैयतवाड़ी व्यवस्था खाली स्थान वर्ष में शुरू की गई थी। तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? बी ऑप्शन 1820 में, याद रखिएगा 1820 में। महात्मा गांधी ने पहली और अंतिम बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के वार्षिक अधिवेशन की अध्यक्षता कहाँ पर किया था?
तो याद रखिएगा कर्नाटक के बेलगांव में किया था। कब? तो 1924 में। आगे देखिए, स्वराज पार्टी की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो साथियों स्वराज पार्टी की स्थापना याद रखिएगा किस वर्ष में किया गया था? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 28 के लिए आंसर होगा 1923 में। किसने किया था? तो याद रखिएगा चित्तरंजन दास और मोतीलाल नेहरू ने। किस वर्ष में पीठ का भारत अधिनियम पारित किया गया था? सिंपल सा क्वेश्चन है, याद रखिएगा कब किया गया था। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है 29 के लिए ऑप्शन ए 1784 में। और 1773 याद रखिएगा रेगुलेटिंग एक्ट है, इसी के तहत 1774 में कलकत्ता में सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना होती है, यानी सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कलकत्ता में, जिसके मुख्य न्यायाधीश कौन बने थे? एलिजा इम्फे। इसे भी ध्यान रखिएगा। वर्तमान में पूछे टोटल कितने हाई कोर्ट है यानी उच्च न्यायालय, तो 25 हाई कोर्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा किला तमिलनाडु में स्थित है? चलिए क्वेश्चन नंबर 30 के लिए आप सभी आंसर कीजिए, इनमें से कौन सा किला तमिलनाडु में स्थित है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ऑप्शन ए मनोरा का किला। नेट नेशनल प्रोडक्ट यानी एनएनपी क्या है? यानी कि यहाँ पे इसका फॉर्मूला पूछा गया है, एनएनपी का सूत्र क्या होता है? तो इसको डायरेक्ट याद कर लीजिए, एनएनपी बराबर होता है जीएनपी माइनस मूल्य ह्रास यानी कि डेप्रिसिएशन, जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस डेप्रिसिएशन यानी कि मूल्य ह्रास। सुरक्षित ई भुगतान के विकल्प के लिए आरबीआई ने खाली स्थान की शुरुआत की। तो देखिए सुरक्षित ई भुग ई भुगतान के विकल्प के लिए आरबीआई ने याद रखिएगा विजन 2021 की शुरुआत की। भारत में स्टॉक मार्केट के लिए कौन सी मुख्य नियामक प्राधिकरण है? तो यहाँ पर इसका आंसर याद कर लीजिए, ये है सेबी। इसका हिंदी में मतलब होता है भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सर्वाधिक साक्षर राज्य कौन सा है? और साथियों आपको कोशिश करना है प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में 70 क्वेश्चन है तो 70 में से कम से कम आपको 50 से 55 क्वेश्चन सही करने हैं, क्योंकि ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन नहीं है, इसलिए प्रयास करना है आपका 50 से 55 क्वेश्चन प्रत्येक प्रैक्टिस सेट में सही हो।
तो यहाँ पर चौंतीस के लिए आंसर क्या हो जाएगा? केरल। याद रखिएगा सबसे साक्षर है और सबसे कम साक्षर पूछे तो अपना बिहार है। मृदा हेल्थ कार्ड के बारे में क्या सच नहीं है? तो सभी ऑप्शन को ध्यान से पढ़िए, यहाँ पर आंसर हो जाएगा यह राज्य सरकार द्वारा प्रायोजित योजना है, जो कि बिल्कुल गलत है। ऑप्शन ए यहाँ पर सच नहीं है, बाकी सभी सच है, पढ़ लीजिएगा। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के तहत जोखिम कवरेज कितना है? तो ये है दो लाख रुपये। किस मंत्रालय ने मिशन 41 के कार्यक्रम की शुरुआत की है? चलिए सैंतीस के लिए आंसर कीजिए, किस मंत्रालय ने मिशन 41 के कार्यक्रम की शुरुआत की है? तो ये किया है, याद रखिएगा किसने? तो रेल मंत्रालय ने। वर्तमान में रेल मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव है। एन आर एच एम का पूर्ण रूप क्या है? तो साथियों एन आर एच एम का फुल फॉर्म हो जाएगा, इसको याद कर लीजिए। अड़तीस के लिए आंसर हो जाएगा national rural health mission. Maharashtra के पारंपरिक लोक रंगमंच का नाम बताइए। तो ये हो जाएगा तमाशा, जो कि सी ऑप्शन में दिया गया है। लखनऊ कढ़ाई के किस पारंपरिक कला के लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। लखनऊ कढ़ाई जो है ये किस पारंपरिक कला के लिए प्रसिद्ध है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? चिकनकारी। याद रखिएगा चिकनकारी। प्रसिद्ध बांग्ला उपन्यास पाथेर पंचाली के लेखक कौन है? देखिए पाथेर पंचाली ये बांग्ला उपन्यास है, इसका लेखक बताना है कौन है। सही जवाब है बी ऑप्शन विभूति भूषण बंदोपाध्याय। वैश्विक स्तर पर विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? तो प्यारे साथियों प्रत्येक वर्ष तीन जून को मनाया जाता है। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन तीन जून को। प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन थे? पूछा हुआ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट रहेगा। प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता। तो साथियों प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता की बात करें तो जी शंकर कुरूप हो जाएगा, यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। इन्हें 1965 में मिला था ज्ञानपीठ पुरस्कार। आगे देखिए संयुक्त राष्ट्र महासभा के आठवें सत्र के महिला अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाली पहली भारतीय कौन थी?
सही आंसर है विजय लक्ष्मी पंडित। यहाँ पर पहला ऑप्शन आपका सही जवाब है। एनी बेसेंट भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी। सरोजनी नायडू भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष थी और इंदिरा गांधी स्वतंत्र भारत में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष थी। तीनों को ध्यान रखना है। इनमें से किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है? तो देखिए हमने आपको कई बार बताया है आईएमएफ इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और साथ में वर्ल्ड बैंक दोनों का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? वाशिंगटन डीसी में। तो यहाँ पे देखिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ दिया गया है। तो सही जवाब है पहला ऑप्शन याद रखिएगा। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन इसका कहाँ पर है? जेनेवा में है। बीमर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो साथियों बीमर शब्द की बात करें ये क्रिकेट से संबंधित है। विंडोज 10 पर वॉल्यूम बढ़ाने के लिए किस कुंजी को दबाना होगा? देखिए कीबोर्ड में जो होता है F से लेकर F12 तक होता है और ये क्या है? फंक्शन की। तो क्वेश्चन पूछा जाता है फंक्शन की की संख्या, तो याद रखिएगा 12, F1 से लेकर F12 तक, जिसमें वॉल्यूम बढ़ाने के लिए की जो है ये F8 है। जावा स्क्रिप्ट प्रोग्रामिंग भाषा किस वर्ष प्रचलन यानी अस्तित्व में आई थी? सही आंसर है उन्नीस सौ पंचानवे में। निम्नलिखित में से कौन एक ऑपरेटिंग तंत्र नहीं है यानी ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ओपेरा। ये क्या है? एक ब्राउजर है, जबकि एंड्रॉयड, आईओएस, विस्टा ये सभी क्या है? तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, जबकि ओपेरा क्या है? एक प्रकार का ब्राउजर है। डू नो इविल टैगलाइन किसकी है? तो साथियों डू नो इविल ये टैगलाइन जो है याद रखिएगा गूगल की टैगलाइन है। यहाँ पर सी ऑप्शन सही है। ध्वनि तरंगों से कौन सा शब्द जुड़ा हुआ नहीं है? तो ध्वनि तरंगों से डेसिबल जुड़ा है, मैक जुड़ा है, हर्ट्ज भी जुड़ा है, लेकिन कैंडेला नहीं जुड़ा है। कोई वस्तु अपनी विरामावस्था या गतिमान अवस्था में होने वाले परिवर्तन का विरोध करती है, उनकी यह स्वाभाविक प्रवृत्ति क्या कहलाती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, जड़त्व कहलाती है। परम शून्य वह तापमान है जिस पर क्या होता है?
सही आंसर है गैसों में आणविक गति घटने लगती है। यहाँ पर पहला ऑप्शन सही है। उस परिघटना का नाम क्या है जिसमें सूर्योदय और सूर्यास्त के समय पहाड़ों की चोटियां गुलाबी या नारंगी रंग की हो जाती है? तो चौवन के लिए आंसर क्या हो जाएगा? ये है एल्पेंग्लो। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। एक पायस यानी कि इमल्सन किसका कोलाइडी विलयन होता है? पायस और इमल्सन दोनों एक ही चीज़ है, तो किसका कोलाइडी विलयन होता है? याद रखिएगा इसका सही जवाब है द्रव में द्रव का। और इसका एक अच्छा उदाहरण पूछा जाता है दूध। दूध जो है ये इमल्सन का उदाहरण है। लोहे को जंग से बचाने के लिए उस पर जस्ते की परत चढ़ाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो इंग्लिश में बोला जाता है गैल्वेनाइजेशन और हिंदी में गैल्वनीकरण। इसमें लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सी एक अक्रिय गैस है जो सामान्यतः लाइट बल्बों में पाई जाती है? सिंपल सा क्वेश्चन है, ये है आर्गन। अंतरिक्ष यानों में ईंधन को जमने से बचाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? और देखिए जिन्होंने अभी तक लाइक नहीं किया है फटाफट से सेशन को लाइक करें। तो यहाँ पर इसका सही जवाब है ग्लाइकोल का प्रयोग होता है। माइटोकॉन्ड्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है और इसके बारे में कौन सा कथन सही है? तो सभी ऑप्शन को पढ़ लीजिएगा, इसका आंसर यहाँ पर हो जाएगा बाहरी झिल्ली के बिना माइटोकॉन्ड्रिया को माइकोप्लास्ट कहा जाता है, ये कथन सही है। निम्नलिखित में से किस रूप में कार्बोहाइड्रेट्स हमारे शरीर में संचित होते हैं? तो पहले भी हमने आपको बताया था ग्लाइकोजन के रूप में कार्बोहाइड्रेट्स जो है हमारे शरीर में संचित होते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीव में स्वपोषी पोषण पाया जाता है? चलिए स्टार मार्क कर लीजिए, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट बनेगा। इसका यहाँ पर सही जवाब है जीवाणु, याद रखिएगा, यानी कि बैक्टीरिया, विषाणु को वायरस कहा जाता है। निम्नलिखित में से मानव शरीर का कौन सा अंग यूरिया का उत्पादन करता है? देखिए यहाँ पे यूरिया का फॉर्मूला पूछा जाता है तो याद रखिएगा इसका फॉर्मूला होता है N H two C O N H two. ये क्या है? यूरिया का फॉर्मूला है। इसको कई तरह से लिखा जाता है, लेकिन आपको बेसिक ध्यान रखना है N H two C O N H two. और ये उत्पादन करता है यकृत। किस राज्य में मानस टाइगर रिजर्व है?
सिंपल सा क्वेश्चन है असम, यहाँ पर काजीरंगा भी है जो कि एक सींग वाले गेंडे के लिए प्रसिद्ध है। केरल में याद रखिएगा पेरियार, ये पूछा जाता है, पेरियार राष्ट्रीय अभ्यारण्य केरल में है। कूनो राष्ट्रीय अभ्यारण्य पूछा जाए तो याद रखिएगा ये कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है कूनो। सिपरी रिपोर्ट 2022 के अनुसार विश्व का दूसरा सर्वाधिक शस्त्र निर्यातक देश कौन सा है? तो चौंसठ के लिए यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? रूस। अब यहाँ से हम लोग करंट अफेयर्स के क्वेश्चन को कवर करेंगे। विश्व बैंक द्वारा जारी विश्व विकास संकेतक 2021 के अनुसार सकल राष्ट्रीय आय यानी जीएनआई में भारत का क्रम कौन सा है? तो भारत का क्रम इसमें पांचवा है। विश्व बैंक द्वारा जारी विश्व विकास संकेतक 2021 के अनुसार विश्व का सर्वाधिक जनघनत्व वाला देश कौन सा है? तो याद रखिएगा मकाऊ। विश्व बैंक प्रॉस्पेक्टस 2022 के अनुसार भारत का जीवन प्रत्याशा कितना आंका गया है? सही जवाब है 70। अक्टूबर 2022 में धर्मांतरण कर चुके दलितों के अनुसूचित जाति या फिर जनजाति दर्जे पर विकार सॉरी विचार करने के लिए किसकी अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया? सही जवाब है के जी बालकृष्णन। अक्टूबर 2022 में सशस्त्र सेना युद्ध हताहत कल्याण कोष में योगदान के लिए किस वेबसाइट का शुभारंभ किया गया? सही जवाब है माँ भारतीय के सपूत। आखिरी क्वेश्चन है, अक्टूबर 2022 में इंटरनेशनल ईयर ऑफ सिलेक्ट्स 2023 को बढ़ावा देने के लिए कृषि और किसान कल्याण विभाग एवं किस संस्था के बीच समझौता ज्ञान पर ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? तो यहाँ पर इसका सही जवाब क्या है? तो याद रखिएगा National Agriculture Cooperative Marketing Federation of India Limited यानी N A F E D, B option आपका सही है। तो चलिए साथियों आज के लिए इतना ही। अब आप लोग कमेंट करके बताइए आपने आज के 70 क्वेश्चन में कितने क्वेश्चन सही किए हैं, और सेशन पसंद आया हो तो जाने से पहले सेशन को लाइक और शेयर जरूर करें।